जैसा ही राम नमस्कार मैं ब्रिजमों सूरी स्वागत कर रहा हूँ आपका आपके इस चैनल में आज हम बात करेंगे रविवार के उपाये की आप जानते हैं प्रते दिन एक उपाये मैं आपको बताता हूँ आज आपको उपाये बताने वाला हूँ यह बहुत इंपोर्टेंट उपाये हैं रविवार का दिन बहुत बड़ा दिन है इस दिन आपको बहुत लाब मिल सकते हैं यह उपाये वश्य कीजिएगा किसी भी सूरत में मिस मत होने दीजिए अपने रिष्टेदारों को भी कहिए सबी करें अपने दोस्तों को भी कहिए सबी करें क्योंकि आने वले साल में यह महत्व पूर्ण संडे है और यह उपाये भी महत्व पूर्ण है जो मैं आपको बताने वाला हूँ यह उपाये आप जरूर कीजिएगा किसी भी सूरत में इसको इगनोर नहीं करना है उपाये बहुत असान है एक तो आपने गुड ले लेना है और एक गेहू ले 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 कनक गेहू ये ले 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 गेहू और गुड गुड जितना आपका दिल करे उतना गेहू कम से कम 800 ग्राम इन दोनों चीजों को आप यहां तो जमीन में दबा दे यहां दान कर दे यहां जल परवा कर या किसी धरम स्थान में रख दें, गेहूं ले लें, कनक और गुड़, दोनों का आपको विशेश लाब मिलने वाला है, जब आप ये उपाये करेंगे तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा, एक तो आपको आने वाले करीब 120 दिन तक रोग से आपका बचाव होगा, जिन लो लोगों को इज़त की चिंता हो रही है, कोई नुकसान होने वाला है, नुकसान नहीं होगा, पुलिस केस, अदालतिक केसों से बचेंगे, पैसा तेजी से आएगा और इज़त मान बढ़ेगा, इसलिए ये वाला उपाये बहुत इंपोर्टेंट है, किसी भी सूरत में इग इंकलब कीजिए, कि इसका फलां व्यक्ति को मिले, और फिर वो उपाये कीजिए, जल जो है जमीन पर फैंग दें, और फिर उपाये कीजिए, उसका लाब उसको मिलेगा, यदि आपने अभी तक कि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जरूर कीजिए, क्योंकि इ झाल कीजिए, कि इसका लूर कीजिए, कि इसका लूर के इस चैनल कीजिए, कि ऑने आपने और फैंगी कीजिए, कि अरूर के बांद में आपना पैंगी।